नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल tech Talk में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और जहाँ से आप महीने का कम से कम फोर थाउजेंड डॉलर आप अर्न कर सकते हो। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लेके आता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, उस वेबसाइट के बारे में जानते हैं और उसके बारे में और कीवर्ड्स वगैरह आप कैसे रिसर्च कर सकते हो, उन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों, वो वेबसाइट है Quotes का। दोस्तों पता है, Quotes में बहुत सारे लोग जो हैं ऑन अ डेली बेसिस बहुत सारा कोट्स सर्च करते रहते हैं। जैसे मैंने एक वेबसाइट का डिटेल निकाला है, ब्रेनी कोट। ब्रेनी कोट पे आप जाओगे, यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे मैंने ब्रेनी कोट के बारे में डिटेल निकाला है। इसका ओवरव्यू आप देखोगे, इसका डी ए डी आर जो है 90 है और यू आर जो है, यू आर एल रेटिंग जो है 83 है। इससे आपको पता चल जा सकता है कि कितना पुराना डोमेन है और कितना अच्छा इसका डोमेन रेटिंग है। बैकलिंक्स आप देख सकते हो दोस्तों, 13.8 मिलियन बैकलिंक्स है केवल और 2.7 मिलियन ट्रैफिक है। अगर 2.7 मिलियन ट्रैफिक अगर आप के वेबसाइट पे आता है, वो भी कहाँ से आ रहा है, तो अगर आप ऑर्गेनिक सर्च पे सर्च पे जाओगे इसके, तो मोस्ट ऑफ द ट्रैफिक आ रहा है यूनाइटेड स्टेट्स से, उसके बाद इंडिया से है। तो दोस्तों, अगर यूनाइटेड स्टेट्स से मोस्ट ऑफ द ट्रैफिक आएगा एक वेबसाइट से, तो उससे आपको अंदाज़ा मिल जा सकता है कि इस वेबसाइट का वैल्यू क्या होगा। ए एच एफ के अकॉर्डिंग इस वेबसाइट का वैल्यू 1.4 मिलियन डॉलर का है, यानी कि 1.4 मिलियन डॉलर की ये वेबसाइट है जिसका नाम है ब्रेनी कोट। तो आप भी इस तरह का एक Quotes का जो साइट है वो आप बना सकते हो। और इसके लिए आपको Quotes क्या करना होगा, Quotes आप इजीली किसी भी Quotes के कोटेशन साइट से आप copy paste कर सकते हो। दोस्तों, आपको खुद से लिखना नहीं होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट करते हो तो वहाँ पे आपको ब्लॉगिंग में खुद का कंटेंट जनरेट करना होता है। यहाँ पे Quotes का जो साइट है, यहाँ पे आपको खुद का कंटेंट जनरेट नहीं करना होता है, क्योंकि Quotes कोई भी होगा वो यूनिक कोट नहीं होगा, कोई भी उस Quotes को कॉपी कर सकता है, कोई भी उस Quotes को यूज कर सकता है। ये कभी भी यूनिक नहीं होता है कि नहीं आपने एक वेबसाइट ने यूज़ कर लिया तो दूसरे वेबसाइट पे आप उस Quotes को यूज़ नहीं कर सकते, ऐसा नहीं होता दोस्तों। क्योंकि लेट सपोज अगर ए पी जे अब्दुल कलाम ने कोई स्टेटमेंट, कोई Quotes बोला है तो ए पी जे अब्दुल कलाम का कॉपीराइट है, ना कि किसी वेबसाइट का। तो गूगल आपको पेनलाइज कभी नहीं करेगा उस वेबसाइट के रिगार्डिंग कि इस, इस कोट का जो ओरिजिनेशन है वो ए पी जे अब्दुल कलाम के थ्रू हो है और इसको ब्रेनी कोट ने लिया है, तो उसको आप पेनलाइज हो जाओगे, ऐसा कभी नहीं होगा। हाँ, अगर आप ब्रेनी कोट से इमेज वगैरह कॉपी करते हो तो आपको पेनलाइजेशन का डर होगा और आपको फ़ाइन भी भरना पड़ सकता है कॉपी कंटेंट को लेके। तो आप दोस्तों कभी भी इमेज वगैरह आप ब्रेनी कोट से मत यूज करो, आप खुद का इमेज जनरेट कर सकते हो। और ख़ुद के इमेज जनरेट करने के लिए बहुत सारे फ्री इमेजेस साइट है, जैसे फ्री पिक हो गया, वहाँ से आप जाके इमेज जनरेट कर सकते हो। और इमेज पे जैसे एक प्रॉपर Quotes का इमेज आप बना लेना। ये देखो मैंने जो वेबसाइट बनाया है, यहाँ पे आप जाओगे, सो ये आप देखो ए पी जे अब्दुल कलाम का ही Quotes आप देख सकते हो। इस पर एक टेम्पलेट मैंने बना लिया है, इमेज टेम्पलेट। उस टेम्पलेट को ही हर जगह पे मैं यूज करता हूँ। कहीं पे भी ए पी जे अब्दुल कलाम का इस पेज पे कोई भी अगर होगा, इस सेम टेम्पलेट मैं इस पेज, इस वेबसाइट पे यूज करता हूँ हमेशा ही। आप जाओगे कहीं पे भी इस वेबसाइट पे, जो मैंने ये मेरा खुद का वेबसाइट है, सो इस वेबसाइट पे अगर आप जाओगे सेम यही टेम्पलेट आपको मिलेगा। इसमें कुछ, कुछ करना नहीं है दोस्तों। जो Quotes जिनका है, जैसे ओपरा विनफ्रे का ये Quotes था, surrounded yourself only with the people who are going to take you higher. तो ये ओपरा, ओपरा, ओपरा विनफ्रे ने बोला था, तो ओपरा विनफ्रे का इमेज मैंने कहीं से लिया और इस पर एक टेम्पलेट पे पेस्ट कर दिया और इसका Quotes जो है मैंने copy paste कर दिया। तो इससे आपका ये खुद का वो इमेज बन गया और उसके साथ साथ आपका कॉपीराइट किसी दूसरे वेबसाइट से नहीं हुआ। आप सेम चीज़ें यूज कर सकते हो अपने कोटेशन वेबसाइट पे। दोस्तों अब हम चलते हैं कीवर्ड्स के बारे में। दोस्तों कीवर्ड्स कहाँ से आपको लेना है? कीवर्ड्स के लिए दो चीज़ें हैं। सबसे पहला ब्रेनी Quotes, अगर वेबसाइट इसी तरीके का आप वेबसाइट बना रहे हो तो आप इस वेबसाइट ए एच रेफ टूल पे जाओगे और ए एच रेफ टूल्स पे जा, जाने के बाद यहाँ पे ऑर्गेनिक कीवर्ड्स जो रैंक कर रहा है, 1.6 मिलियन कीवर्ड्स जो किसी भी वेबसाइट्स पे रैंक कर रहा है। जैसे मैंने एक एग्जांपल आपको केवल बताया है ऑर्गेनिक ब्रेनी के Quotes का, उसी तरीके का आप कोट सुमो जो मेरा खुद का साइट है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो कि जो रैंक कर रहा है कीवर्ड, उस कीवर्ड को ही आपको पकड़ कर चलना है। जैसे Quotes ऑफ द डे, ये कीवर्ड बहुत ही ज़्यादा रैंक कर रहा है, वो भी यूएस में, जिस पे पोजीशन कौन सा है, फर्स्ट पोजीशन पे है। ब्रेनी कोट्स, ये तो इनका ब्रांड कीवर्ड है। मोटिवेशनल Quotes, मोटिवेशनल Quotes भी बहुत लोग सर्च करते हैं, इंस्पिरेशनल Quotes भी बहुत सारे लोग सर्च करते हैं। इनका, इसका सर्च वॉल्यूम आप देख सकते हो two lakh ninety three thousand search volume है मोटिवेशनल Quotes का। और इसका सीपीसी आप देख सकते हो टू डॉलर पर क्लिक का सीपीसी है, यानी कि अगर टू डॉलर पर क्लिक और इनका ट्रैफिक आप देखो nine thousand four hundred twenty seven, यानी कि सिर्फ एक सिंगल कीवर्ड से nine thousand two hundred forty seven की क्लिक मीन्स ट्रैफिक आ रहे हैं और उस पर टू डॉलर पर सीपीसी का है। यानी कि अगर नाइन थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड भी क्लिक्स पर डे हो रहा है तो आप देख सकते हो दोस्तों two dollar into five thousand, यानी कि टेन थाउजेंड डॉलर सिर्फ एक कीवर्ड पे आ रहा है। मोटिवेशनल Quotes के कीवर्ड्स पे टेन थाउजेंड डॉलर आ रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों कि कितना अच्छा ये टॉपिक है और कितना अच्छा, कितना आपको इसमें मेहनत नहीं करना है। इस तरह का कीवर्ड्स आप एक्सप्लोर कर कर आप उस पर्टिकुलर कीवर्ड्स पे, और यहाँ से आप जाके देख सकते हो मोटिवेशनल Quotes का जो वेबसाइट है, उस वेबसाइट से Quotes कॉपी करना है, इमेज कभी भी कॉपी मत करना, Quotes कॉपी करना है और आपको उस वेबसाइट पे अपने, अपने वेबसाइट पे जाके पेस्ट करना है। जस्ट copy paste का ये काम है और इस copy paste के काम से आपको ten thousand, twenty thousand dollar Per Month का अर्निंग होगा। ये बहुत ही ईजी है और बहुत ही अच्छा ये कोटेशन साइट्स बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, क्योंकि आप लोग कभी बर्थडे होता है और कोटेशन साइट्स को आप दूसरे वे में भी यूज कर सकते हो, इवेंट्स ब्लॉगिंग में भी यूज कर सकते हो। जैसे होली आ रहा है तो होली में आप होली का कोटेशन डाल दिया आपने, उसके बाद अगर दीपावली आएगा दीपावली का कोटेशन डाल दिया, दशहरा आ रहा है तो दशहरा का जो लोकल जो पर्व या त्यौहार होता है उन सारे कोटेशन को आप डाल के उसको यूज कर सकते हो अपने ब्लॉगिंग के लिए। तो इस तरीके से मल्टीपर्पज़ ब्लॉगिंग आप यूज कर सकते हो कोटेशन साइट से। बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, स्टार्ट करो इस, इस पे स्टार्ट करो ब्लॉगिंग। और अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है आप नीचे कमेंट पे हम मुझे बताओ, कोई भी प्रॉब्लम होता है, कुछ भी आपको डिस्कस करना है कमेंट पे बता सकते हो। मेरे Instagram पे आके आप डिस्कस कर सकते हो, मैं ओपनली आपको बहुत कुछ सजेशन दे सकता हूँ। Instagram में नीचे मैं कमेंट पे दे दूँगा, मैं, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram का भी लिंक दे दूँगा, तो वहाँ पे Instagram पे आप आके और कमेंट कर सकते हो और डिस्कस कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ कि ये जो कोटेशन का साइट है आप जल्द ही स्टार्ट करोगे और अच्छा से अच्छा अर्निंग आपके पास आएगा। दोस्तों, वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। और कैसा लगा यह वीडियो ज़रूर आप बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो इस वेबसाइट को, इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वेबसाइट को भी विजिट कीजिए। धन्यवाद फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.